जैसी अराम जी मैं पंडित मिंद्य प्रकाश पंडे स्वागत करता हूं आपका कुंडली टीवी के कारिक्रम आज का राशी फल में शुरुबात करते हैं आज के पंचांग से मेश राशी आज का दिन मानसिक तनाव देने वाला होगा आज खर्चे से आप परिशान हो जाएंगे स्वास्थ में थोड़ा सुधार दिखाई देता है मेश राशी वाले आज बहुत ठंडी चीजों का सेवन ना करें इससे आपको कफ की कोल्ड की समस्या हो सकती है काम के सिलसिले में स्थितियां आपके पक्ष में रहेंगी अपने काम से काम रखें दूसरों के काम में हाथ न डालें यात्रा के दोरान साउधानी रखें आपके प्रिय से आपके संबंद बिगड सकते हैं शादी शुदा जातकों का दामपत्य जीवन अच्छा रहेगा और आपके परिवार में सुख रहेगा मेश राशी वाले आज शंकर भगवान को पंचामरित चड़ाएं दूद, दही, घी, शहद और शक्कर इन पांचों चीजों को मिलाने से पंचामरित बनता है आपका दिन शुब होगा वरिश राशी आपके लिए आज का दिन अच्छा है इनकम बढ़िया रहेगी परिवार में आपसी प्रेम बढ़ेगा शादी शुदा जातकों के दामपत्य जीवन में दिक्कत आएगी जीवन साथी का स्वास्त्य खराब होगा प्यार के मामले में भी सावदानी रखें किसी तीसरे आदमी के बीच में आने से आपस में लड़ाई जगड़ा होने का योग रहेगा वरिश राशी वाले आज शंकर भगवान को दही चड़ाएं ताकि आपके जीवन में आने वाली परेशानियों का भगवान आशुतोष स्वयम निवारन कर दें मितुन राशी आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा काम के सिलसिले में अच्छा समय रहेगा मन लगा कर काम करेंगे तो नतीजा अच्छा होगा अन्यथा परिणाम सामान्य से भी कम रहेंगे सुख सुवधाओं के कारण खर्चा जादा करेंगे जिससे मन दुखी होगा शारीरिक रूप से किसी दिक्कत से परेशान हो सकते हैं कोई चोट या पेट दर्द भी आज आपको परेशान कर सकता है शादी शुदा लोगों के दामपत्य जीवन के लिए दिन सामान्य है प्रेम जीवन जीने वालों के जीवन में आज मुझे उथल पुथल मचती हुई दिखाई देती है मितुन राशी वालों के लिए आज का उपाय है कि वो भगवान शिव को यग्यो पवीत अरपित करें चंदन का तिलक लगाएं हल्दी से उस पर तिलक लगाएं और उसके बाद भगवान शिव से प्रार्थना करें कि आपके जीवन में होने वाली उथल पुथल से भगवान आपकी रक्षा करें करक राशी करक राशी वालों का दिन आज बहुत बढ़िया है खर्चों में कटोती दिखेगी धन का लाब भी होगा काम के सिलसिले में नए अवसर आपको मिलेंगे आज कहीं से नौकरी का जो आपने आवेदन किया था वो स्विकार होगा और इंटर्वियू का कॉल आएगा आप अपने विरोधियों को आज हरा देंगे परिवार में प्रेम बनेगा आपकी मा का आशिरवाद और उसका प्रेम आज आपके जीवन में तरक्की की सेड़ी बनेगा व्यपार के लिए दिन बढ़िया है करक राशी वाले आज भगवान शिव का गंगा जल से ओम नमस शिवाय बोलकर अभिशेक करें आपके सारे बिगडे हुए काम बनेगे सिंग राशी सिंग राशी वालों का दिन सावधान रहने का है स्वास्त से सम्मंधित दिक्कतें आपको आ सकती है सिक्षा में मन कम लगेगा यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो आज आपको चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा अपने ही किसी दोस्त को अपने प्रेम के जीवन में हस्तक शेप करने के कारण आज आपका प्रेमी जीवन बिगड़ेगा इसलिए किसी को भी हस्तक शेप न करने दे पारिवारिक जीवन में भी थोड़ा तनाव है हाला कि जो लोग शादी शुदा है उनका दामपत्य जीवन बढ़िया रहेगा ओफिस में किसी से जगडा होने का योग है व्यर्थ बात ना करें सिंग राशी वाले आज बगवान शिवको बेल पत्र भांग धतूरा अरपित करें ताकि ये लड़ाई जगडों से आपकी रक्षा हो सके कन्या राशी कन्या राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है आज आप अपने जीवन साथी का पूरा ध्यान रखेंगे उसकी बातों को सुनेंगे इसी लिए आज आपके दामपत्य जीवन में खुशियों की बहार आएगी कारोबार में भी उन्नती का योग बना हुआ है आज आपकी बहुत सारी योजनाओं के सफल होने का योग है आपको खुशियां मिलेंगी पारिवारिक जीवन में परिवार वालों का स्वास्त थोड़ा यदि आपको परेशान करें तो उसके लिए आप चिंता ना करें अपना करम करते रहें यदि किसी से प्रेम करते हैं तो प्रेम जीवन में आज अच्छे नतीजे आपको हासिल होंगे आज आप अपने मन की बात अपने प्रेमी से जरूर कहें कन्या राशी वाले आज भगवान शिव को यदि पन्ना चढ़ाएं पन्ना एक रत्न है जो की कन्या राशी वालों के लिए है यदि आप भगवाज शिव को वो चढ़ाएं तो आपकी बुद्धी का आपके धन का वृद्धी होगा विकास होगा तुला राशी तुला राशी वालों का आज का दिन थोड़ा कमजोर है खर्चे में बढ़ोतरी होगी अपने भोजन में अधिक मसालों का प्रियोग ना करें वरना आपकी तबियत बिगडेगी आज मा का अशिरवाद आपके उपर बना रहेगा परिवार में खुशियां आएंगी परिवार के छोटों को कोई दिक्कत आ सकती है परिवार के छोटे सदस्यों का आज विशेश ध्यान रखना चाहिए यात्रा पे जाने के लिए आज का दिन बिल्कुल अच्छा नहीं है किसी भी यात्रा से बचें प्रेम जीवन में आज खुशी के पलाएंगे और आप अपने दोस्तों के साथ कहीं पार्टी करने के लिए भी जा सकते है दामपत्य जीवन के लिए दिन सामान्य है काम के सिलसिले में आज दिन बढ़िया रहेगा तुला राशी वाले आज शंकर भगवान को दूद से, शेहद से और शक्कर से तीन चीजों से अभिशेक करें आपका दिन शुब होगा वरिश्चिक राशी आपके लिए आज का दिन सामान्य नतीजे लेकर आएगा प्रेम जीवन में आपको सफलता मिलेगी यदि आप शादी शुदा हैं तो दिन अच्छा रहेगा वाहन को सावधानी से चलाएं परिवार में किसी बात को लेकर माहोल गरम होगा जिस से आपको परिशानी होगी अपने खाने पीने पे पूरा ध्यान दें स्वास्त्य बिगडने का योग है आज आपकी कोई आनंद दायक यात्रा हो सकती है उस यात्रा से आपको सुखद परिणाम होंगे आज आपका दिन सामान्य रहेगा वरिश्चिक राशी वाले आज शंकर भगवान को दूध में गंगाजल और लाल चंदन मिलाकर महा मृतुञ्जे मंत्र का जाप करते हुए अभिशेक करें ताकि आपकी स्वास्ते से सम्मंधित और पैसे से सम्मंधित परेशानिया शीग्र अतिशीग्र दूर हो जाएं धनु राशी धनु राशी वालों का आज का दिन मिला जुला है परिवार वालों का आपको सहीयोग मिलेगा काम के सिलसिले में परिवार वालों के सहीयोग से कई काम बनेंगे शादी शुदा लोगों के दामपत्य जीवन में भी दिन बढ़िया रहेगा और जीवन साथी से अगर कोई मन मुटाव चल रहा था तो आपसी दूरी भी कम होगी खर्चे काफी कम होंगे स्वास्थ्य थोड़ा बिगड़ सकता है अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो उन्हें अपने मन की बात जरूर बता दे और आज कोई विशेश भोजन खाने को आपको मिलेगा जिस से आपको संतुष्टी भी होगी और खुशी भी मिलेगी आज धनुराशी वालों के लिए उपाए है वो भगवान शिव को गंगाजल में हल्दी मिला कर अरपित करें ये उपाए आपको धन के साथ साथ उन लोगों के लिए भी बढ़िया है जिनके विवाह में विलंब आ रहा है मकर राशी मकर राशी वालों का आज का दिन सामान्य है यात्रा पर जाने में उनको बहुत बढ़िया अनुभव होगा काम के सिलसिले में अगर कोई यात्रा करेंगे तो वो भी आपको सफलता ही देगी आज आपके खर्चे बहुत जादा होने का योग है आज यदि कोई विदेश से सम्मंधित इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनस आप करते हैं तो पैसे से जुड़ी कोई बुरी खबर आपको मिलेगी आज आपके मन में एक साथ बहुत सारे काम होंगे जिनें पूरा करना आपके लिए जरूरी होगा इंकम में वृद्धी होगी और प्रेम जीवन में तनाव बना रहेगा आपके परिवार वालों का पूरा सही योग आज आपको मिलेगा आज मकर राशी वाले भगवान शिव को काले तिल अरपित करे या तिल से बनी हुई कोई मिठाई अरपित करे आपका दिन शुभ होगा कुम्बराशी वालों का आज का दिन अच्छा है परिवार में खुशिया रहेगी काम के मामले में बहुत बढ़िया आज परिणाम आपको प्राप्त होंगे आपके खर्चे तो बने रहेंगे लेकिन चिंता मत करियेगा इनकम भी बढ़ने वाली है प्रेम जीवन जीने वाले लोग आज बहुत बढ़िया महसूस करेंगे आज उनके सम्मंद बहुत जादा पॉजिटिव होने का योग है जो लोग शादी शुदा है उनके दामपत्ते जीवन में थोड़ी खीचतान रहेगी थोड़ा उसका ध्यान रखें कुम्ब राशी वाले आज भगवान शिव को गन्ये के रस से या गुलाब जल से अभिशेक करें तो आपके आपस में जो बिगड़े हुए संबंध हैं वो तो सुदरेंगे ही उसके साथ ही साथ धन आगमन का योग भी बनेगा मीन राशी मीन राशी वालों का आज का दिन बहुत बढ़िया है आज आप मांसिक रूप से बहुत मजबूत रहेंगे इस वज़ा से आप सारे काम को अच्छे तरीके से कर पाएंगे आज का दिन आनंद में भरा रहेगा शादी सुदा लोगों के दामपत्य जीवन में जीवन साथी का सहयोग मिलेगा खुशियों में बढ़ोत्री होगी आज आपकी कोई ऐसी इच्छा जो काफी लंबे समय से पूरी नहीं हुई थी वो पूरी हो जाएगी जिससे आपका मन खुश होगा परिवार का माहोल खुशनुमा रहेगा प्रेम जीवन जीने वाले लोगों के जीवन में खुशी भरे पलाएंगे परिवार के किसी बड़े व्यक्ती का स्वास्थ्य बिगड सकता है मीन राशी वालों के लिए आज का उपाए है भगवार शिव को सर्वोशदी गंगा जल में मिला कर अरपित करें महामिर्तुन्जे मंत्र का पाठ करते रहें जब आप ये अरपित करते हैं इस से आपका आपके परिवार के व्यक्तियों का स्वास्थ बढ़िया रहेगा जैसी आराम आज के लिए इतना ही कल फिर मिलेंगे आपके राशीफल के साथ अपने बारे में और जानने के लिए फेस्बुक पर कुंडली टीवी को फॉलो करिए और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करिए जैसी आराम